हलो, केम छो, मज़ा माँ छो, घरे छो, सेफ छो, ओके, गुड, चला तो सरू केरिये छे आपड़े आज नो लेक्चर नंबर सत्तर लास्ट लेक्चर सुधी माँ आपड़े स्टीरियो केमेस्ट्री माँ जे अगत्याना टम्स छे, जे अगत्याना सब्दो छे, आब दा सब्दो ने समस्ता सेखा के जे माँ आपड़े असम्मीती सूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ सेखा आजे आपने वाद करवानी छे आट टोपिक पर थोड़ुक आगडवद्वानु छे एकाद बे पॉइंट बीजा आजे स्टीडियो केमेस्ट्री छे आजे प्रकास रशायान सास्त्र छे तेना बीजा बेत्रोन पॉइंट सिखी शुँ अने पछी आपने पाछु आप आप्रे सुन लखेलू 2-Hydroxy-Propanoic Acid C-O-H C-C-Suppose के आज एग्या उपर OH आज एग्या उपर H-CH3 आ कौनों सुत्र लएकु में लाक्टिक एसीड उक्या चाल लाक्टिक एसेड अब आल लाक्टिक एसीड छे आ लाक्टिक एसीड प्रकास प्रतिय क्रियासर छे के नहीं यके वृती हिर्जए खबर पड़े verd Jim यानि अंदर कोई पन कार्बन किराल कार्बन छे हाँ कयो तके आँ वच्चे वड़ों कार्बन किराल कार्बन छे तेनी चारे चार सईयों जगता हो जुदी जुदी छे माटे आ किराल कार्बन छे माटे आ प्रकास क्रियाशिल छे अप्टीकल एक्टिव पदार्थ छे प्रकास प्रतिय क्रियाशिल छे अब याँ ओप्टीकली एक्टिव हसे जो आँ ओप्टीकली एक्टिव छे ए खबर पड़ी गई प्रकास प्रतिय क्रियाशिल छे प्रकास प्रतिय क्रियाशिल छे एटले के ओप्टीकली एक्टीव छे आउँ गेरेंटी साथे तम्हें क्यारे बोली सको छो ज्यारे मात्र आपेल संयों जन्मा आपेल कार्बनिक पदार्थ मा एकज किराल कार्बन छे तो तम्हें 100 अका गेरेंटी साथे बोली सको छो कि आप कज किराल कारबन छे एटले सो टका प्रकास प्रत्य क्रियाशिल छे तेमा कोई ब्यमत न थी अवे जो प्रकास प्रत्य क्रियाशिल छे तो तेनी ब्य पॉसिबिलिटी होई सक्षे क्या तो आ डेक्स्ट्रो समगटक होई सक्षे क्या तो आ लीवो समगटक होई सक्षे अवे अहीं जे आ बतावेलू छे अहीं जे ड्रॉक करेलू छे आ डेक्स्ट्रो हसे के लिवो हसे ये तमें कई रिते कही शको डेक्स्ट्रो छे के लिवो छे मात्रने मात्रा आपड़े प्रेक्टिकल करीनेज नक्की करी सक्किये छे प्रेक्टिकल कईरा वगर आ जे छे आप किसी मैं रैंडमली लखी दिदू आने उँ एलपन लखी सकते आज ने आज स्ट्रक्चर ने उँ एलपन लखी सकते ब्राबर किम कि उँँ जया सुधी पैक्टिकल नहीं करू तिया सुधी मने खबर नहीं पड़े क्या के वो प्रगापदार्त हसे यह देक्स्ट्रो आनु जे प्रतिबिम छे एक कंपल्सरी एल हसे अन्य जो आ एल लेक्टिक एसिड होते तो आनु प्रतिबिम कईव होते डी होते डी अने एल एक बिजाना प्रतिबिम बो छे सु करिया आनु प्रतिबिम मेडवा माटे देके सी डेबलो एच सी सी एस्थ्री उबी लाइन ने अड़कवानी नहीं अहिए जे उबी लाइन मा छे ते जहिए पन उबी लाइन मा राखवानू डाबा जमणा नी अदला बडली करो ओैच जमणी बाजू छे तो आएन ओैच डाबी बाजू लखी दो आने अबाजू एच ने जमणी बाजू लखी दो पति गई बाद। तो आ थही गईओ लैक्टिक ासीड आज ऑने पन लैक्टिक आसीड हेच केवाई पण आ लैक्टिक असीड नू काईं सोल्युप छे तके अहीं जो तमें D लाइक हुँ छे तो आ एल सो रूप छे लेक्टिक एसिड नूँ आदी लेक्टिक एसिड केवाई तो आने L लेक्टिक एसिड केवाई कदाच आने सिम्बॉल प्लस होई तो आनो सिम्बॉल माइनस तो D-Lactic Acid, L-Lactic Acid, Dextro-Rotatory-Lactic Acid, Levo-Rotatory-Lactic Acid ठीक छे, आँ बन्ने सुँँची एक भी जाना प्रकाश सम घटको छे Dextro अने, Levo, क्लियर? आँ बन्ने नूं मिक्षर, जो आँ बन्ने नूं सप्रमाण मिश्ण असे यहले 50 टका D-Lactic Acid अने 50 टका L-Lactic Acid असे जो आँ बन्ने नूं सप्रमाण मिश्ण लिदू हसे तो यहने सुँँ बोला से रैसेमिक मिश्ण कोई पन प्रकास्क्रियासिल पदार्थना जे समगटको छे काया प्रकास्क्रियासिल पदार्थना समगटको ने सुँँ बोलाई डेक्स्ट्रो अने लिवो तो डेक्स्ट्रो अने लिवो समगटको नू सप्रमाण मिश्ण 50 जेम 50 ना प्रमाणमा लिदेलू मिश्ण जेने बोलाई छे रैसेमिक मिश्ण अने रैसेमिक मिश्रन प्रकास प्रत्ये केऊ होई बिन प्रकास क्रियाश्रिल होई बराबबन नोट डाउन कर जो लास्ट वीडियो लेक्चर मां किदेलुचे लखावेलुचे के रैसेमिक मिश्रन प्रकास प्रत्ये बिन प्रकास क्रियाश्रिल होई छे ओके आ केऊ छे प् पन जो आ बंडेनू सर्खा प्रमानमा मिश्रन लेवामा आवे तो ते प्रकास प्रतिय बिन प्रकास क्रिया शील छे, ओप्टीकली इन एक्टिव छे, रैसेमिक मिक्षर, प्यार रैसेमिक मिक्षर is always ओप्टीकली इन एक्टिव, क्लियर थेगे बाद? जे आ समगटोको मडी लेला चे डेक्स्टरो ने लिवो, आने सुम बोलाई चे? आ समगटोको ने बोलाई चे एनान्सियोमर, प्रतिविम्बी विन्यास समगटोको, एक बिजाना प्रतिविम छे, आने पाछा एक बिजानी उप्पर अध्यारोपी थाई सकता नथी, आ कोई वस्तु अने तेनू प्रतिबिम जारे एक बिजा उपपर सुपर इंपोस थाई सकतू नथी, आध्यारोपित थाई सकतू नथी, बंद बैस्तू थाई सकतू नथी, एकनी पाछर बिजु ढंकाई जतू नथी, तो तेओने ज एनांशोमर्स केवाई छे, प्रतिबिम भी विन्यास समगटो को केवाई छे, जारे कोई पदार्थ, जारे कोई वस्तु अने तेनू प्रतिबिम बनने, एक बिजा नी उपपर आध्यारोपित न थाई सके, तो ज तेओने सुँ बोली सकाई छे, एनांशोमर्स केवाई छे, प्रतिबिम भी विन्यास समगटो को बोली सकाई छे अनि एवोज जे पदार्थ छे ते प्रकास प्रतियपन क्रियाशिल छे क्लियर थेगे वाद ओके चाल तो आटली वाद तो आप प्रे लास्ट लेक्चर सुधिमा के लिये थी आजे तमने विजा एक ब्या उदाण आपपा छे सपोज के मारे एक्जांपल आजे लोओ एक्जांपल तरीकी एक एक्जांपल लेओ बताओ कि जी तमारा बजाज फंडा क्लियर थे जाए तुमारे एक्जांपल लेओ छे टू थ्री डाई हाइड्रोक्सी हाइड्रोक्सी ब्यूटे नौइक असीड टू थी डाई हाइड्रोक्सी ब्यूटे नौइक असीड 23-dihydroxy-butanoic acid चला structure बताओ आनू structure जराग दियान आप जोई या C-double-O-H-C-C-C ओके? butanoic acid चे ये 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 CH3 23-dihydroxy चे ये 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 OH ये OH बीजा ने तीजा नंबर पर OH आसे ये है ये H आसे ओके आँ structure थे क्यो 23-dihydroxy-butanoic acid ओके आमा किराल कार्बन 6 आपेल सही हो जनमा किराल कार्बन 6 चेक करो तो है कि आ कार्बन किराल कार्बन हसे नहीं होई तोन हाइडरोजन सरका आ कार्बन किराल कार्बन 6 चेक करो एक बाजू OH एक बाजू H एक बाजू CS3 तोन तो अलग औने चोठी बाजू है आखु ग्रूप आखु ग्रूप चोठी बाजू है ओके एले आ कार्बन किराल कार्बन छे किराल कार्बन छे ओके आ कार्बन किराल कार्बन छे चेक करो एक बाजू OH एक बाजू OH एक बाजू OH आने चोठी बाजवों आ अ खुग क्रूप चारे श्यों स्था तो अलग में तो आ कर्स निए कर्बन किराल कर्बन आए यह भी ओक्षिजेन आ विज़़ोंचे नहीं थाइ तो यहीं बैप याल कर्बन आयवे इतले गैरेंटी साथ ना बोली सकाई कि आपेल पदार्थ प्रकास क्रियाशिल्ट छे, ओप्तिकली एक्टिव छे, यह गैरेंटी साथे ना बोली सकाई, बराबर इना माटे सुन छे, तमारे प्लेन ओफ सिमेट्री औने सेंटर ओफ सिमेट्री वगेरे तमारे चेक करवा पड़े, पना आए बदी दीटेल माँ व किडाल कार्बन छे, किडाल कार्बन छे, येटले सपोज के आपने अवे तेनू प्रतिभीम नी वाद करिये, प्रतिभीम नी जो वाद करिये, तो क्यों मड़ से, उबी लाइन ने अड़कवानी नहीं, क्यों मड़ से, ध्यान आपो, C, H, C, C, CH3, ब्या ओवेस ने आ किडाल कार्बन छे, आनू प्रतिभीम आ छे, हाँ, सुँ आ बनने एक विजा उपपर बन बेस्था थाई सके छे, सपोज के आने इन्या थी उठावीन आनी उपपर मुकी दो, तो बन बेस्था थासे, C, H, नी नी नीचे C, H, ढंकाई जासे, आ ब्या कार्बन नी नीचे, आ ब्या कार्बन डंकाई जासे, होके, C, H, नी नी नीचे C, H, ढंकाई जासे, होके, बट अवे इन्या सुँचे, OH, आना इन्या सुचे ब्या बाजू H, तो बन बेस्था नही थाई, बन बेस्था था था नथी, वस्थू अने तेनू प्रतिभीम एक विजा उपर बन बे आजू ओन लिवह उचे, आँ प्रकास कुरी आसिल पदार्थ छे, एक डेक्षटओ छे तो ब्रतिफो लिवह उचे, आन बनने भेगा थे न सुँ बनावी सक्तें, आद या बनने भेगा सुचे बनावी मो satisf autop inherent हूँ अन क्या मीम्यादए सब ना नबबन गे माने, सबें सब और बीजी रीते बताऊ तो अई यहां ध्यान अब जो अजू समझ जो वात में अवे सपोस्ट क्यों आनेज का एक आरीते लखू छू बराबर ध्यानती जूँँआ सी सी ओच लखवानी स्टायल हो निए बन्ने एक बाजू राखेला अवे थोड़ीक में पाची कई का नि अंदर गर्बड करीड युडिंए एक ओच आम रही एक हैं एक हैं रही हो एक हैं रही हो अ अउकाश्री या गोठावनी जा लगालग छे ने आपने अउकाश्रम गोठो कोनी बात करी है चाल अवे मैं आउँ कई रूँ अने उन नंबर त्राण आपी दो तो अवे मैं आ रिते बताईगों सुछे अजूपन आ टू थी डाय हैड्रोक्सी ब्युटेनोई कैसिक डच्छे मैं आने आ रिते बताईगों अजूपन आनी अंदर आ बे कार्बन किराल कार्बन अच्छे ओके अवे जो अनू प्रतिबिम बच्चे अरीसो आ अरीसो आ समझ अजू पन आ बे कार्बन किराल कार्बन अच्छे श्रू आवे आ वस्टू अने तेनू प्रतिबिम इक बिजा उपड बन बेस्थू थाई छे अजू पन बन बेस्थू थतू नथी चेक करीलो तो प्रकास्पतिय क्रियास्टिल से आपन तो बोली दव के आने पन डेक्स्ट्रो अने आने आ डेक्स्ट्रो होए तो आ लिवो होई सके छे क्लियर थे गे बात एकज पदार्थ थो 2,3-dihidroxybutanoic acid आ एकज पदार्थना में जुदा जुदा चार stereoisomers दोई राचे एकज पदार्थना में जुदा जुदा चार stereoisomers दोई राचे तो कोईपण पदार्थने केटला stereoisomers होई सके अईया जे छे स्टीरियो आईसोमर एकले आउकासी है समगटागो अईया जे छे आज एग्या उपर में केटला stereoisomers बताएवा आना चार तो कोईपण पदार्थमा केटला stereoisomers होई सके तो कोईपण पदार्थमा केटला जाद राखो या लख्या पू थमने कोईपण पदार्थमा 2 raise to N जे टला stereoisomers होई सके छे कोईपण पदार्थ ना स्टीरियो आईसोमर्णी संख्या गणवी होई तो कई रिते गणवानी तो कोईपण पदार्थ मा 2-2 N जेतला स्टीरियो आईसोमर्ण होई सके छे जा N बराबर सुँ जा N बराबर जेते पदार्थ मा रहेला कीराल कार्बनोनी संख्या जा N बराबर जेते पदार्थ मा रहेला किराल कार्बनों नी संख्या आपड़ो जे या पदार्थ तो 2,3-Di-Hydroxy-Betanoic Acid ये मा किराल कार्बन केटला हाता? 2 किराल कार्बन हाता तो बैनी N गात N बराबर किराल कार्बन नी संख्या तो बैनी 2 गात एटले टोटल 4 आवे तो 4 तेना स्टीरियो आइसोमर्स होई सके छे तेना स्टीरियो आइसोमर्स केतला होई सके छे? 4 जे मैं बताए वा बोड़ उपर 1, 2, 3, 4 हवे आ 4-4 स्टीरियो आइसोमर्स पाई की रैसेमिक मिस्वण कौन बनावी सके? नमबर एक आने नमबर तोन भेगा थेने रैसेमिक मिस्वण बनावी सके? बट उन तमने आवे एव पूछू के नमबर एक आने नमबर तोन भेगा थेने रैसेमिक मिस्वण बनावी सके? ना, नमबर बे औने नमबर चार भेगा थे ने रैसेमिक मिश्रण बनावी सकते ना, रैसेमिक मिश्रण कौन बनावी सके जेओ एक बिजाना प्रति बिम्बो होई, अने एक बिजाना प्रति बिम्बो होई, अने एक बिजाना प्रति बिम्बो होई, अने एक बिजाना प्रत प्रति बिम्बो छे उप्रांत एक बिजानी उप्पर आध्यारोपित करी सकाता नथी, माटेत तो एक डेक्स्ट्रो छे तो तेनों लिवो समगटक छे और जेथी ते रैसेमिक मिश्ण बनावी सक्षे सेम बस्तु नंबर 3 नंबर 4 एक बिजाना प्रति बिम्बो छे अने तेओ एक बिजानी उप्पर आध्यारोपित करी सकाता नथी, बन बेस्टा थता नथी, तो तेओ पर रैसेमिक मिश्ण बनावी सक्षे किमकि तेओ एक बिजाना प्रकास समगटको छे, बट अवे इन्या, नंबर 1 अने नंबर 3 एक जपदार्थ ना आईसोमर खरा, एक जपदार्थ ना स्टीरियो आईसोमर खरा, आईसोमर्स खरा थे, बट नंबर 1 अने नंबर 3 ने तमे प्रकास समगटको ना बोली सोको, किम कि आ इमेज आने आ इमेज आ बनने एक बिजाना प्रतिभीम नथी नंबर एक अने नंबर तौन एक बिजाना प्रतिभीम नथी नंबर बे आने नंबर चार एक बिजाना प्रतिभीम नथी नंबर एक अने नंबर चार एक बिजाना प्रतिभीम नथी अई या प्रतीबीम कौन छे नंबर 1 नू प्रतीबीम नंबर 2 छे और नंबर 3 नू प्रतीबीम नंबर 4 छे बस तो रहसेमिक मिश्टन कौन बनावी सक्षे एक अने बे अने बिजू तौन अने 4 अमाधी पूछे तमने कि आपेल सही हो जोनों पई की रहसेमिक मिश्टन कौनू बन से तेके पहला नंबर नू अने बिजा नंबर नू रहसेमिक मिश्टन बने पाँछी तीजा नंबर नू अने चोठा नंबर नू पर रहसेमिक मिश्टन बने पर को यहू पूछे कि पहला नंबर नू अने तीजा नंबर नू रैसेमिक मिश्रण बने ना, पहला नंबर नू अने चोठा नंबर नू रैसेमिक मिश्रण बने ना, बीजा नंबर नू अने चोठा नंबर नू रैसेमिक मिश्रण बने ना, रैसेमिक मिश्रण कौन बनावी सके, जेओ एक बीजा ना प इन्म्बर जोडी ने, इन्म्बर एक अने नं MS 2 नी ow एक जोडी ने शूं बुलाई, negó जा सटों जोडी चे तैके stereo isomer चे सर आ चारे चार सूँचे तैके stereo isomer चे कौना 2,3-dihidroxybetanoic acid ना stereo isomer के टला 2 raise to N बैनी ब्यागाद ज्या N बराबर किराल कार्बन नी संख्या ज्या N बराबर किराल कार्बन नी संख्या 2 raise to 2 एटले 4 तो नंबर 1,2,3,4 सूँचे तो नंबर 1,2,3,4 stereo isomer चे कौना 2,3-dihidroxybetanoic acid ना अपण यहनू का एक नाम तो हसे ने stereo isomer खर आपण यहनू का एक नाम तो हसे ने तो सूँचे तो तेनू नाम चे डाई-स्टीरियो-मर्स देखाई से एक मिनिट ओके देखाई से नंबर 1,2,3,4 जे सूत्र बता वेला चे चारे चार सूत्रो सूँचे तेके stereo isomer छे कौना 2,3-di-hydroxy-betanoic-acid नामना पदार्थना stereo isomer केटला तके चार डाई-स्टीरियो-मर्स डाई-स्टीरियो-मर्स क्यमके तेवो एक बीजाना प्रति बिंबियो नथी प्रति बिंबियो कोन छे 1 अने 2 ने सूँगेवाई अनांस्योमर्स प्रती बिंबी ओद 6, तौन आने 4 ने सूं केवाई एनांसियों मर, प्रती बिंबी ओद 6, समध पड़ेचे, जयारे एक, एउँ पुछे के 1, 2, तौन 4 ने सूं केवाई दाइस्टीरियों मर्स, अथ्वा एउँ पुछे के पहला नंबर ने आने 30 नंबर वच्चे सूं सबन पहलो नंबर आने 30 नंबर वच्चे दाइस्टीरियों मर्स, पहलो नंबर आने 4 नंबर वच्चे दाइस्टीरियों मर्स, और 4 नंबर वच्चे दाइस्टीरियों मर्स, पहलो नंबर आने 2 नंबर वच्चे दाइस्टीरियों मर्स, तीजो नंबर आने 4 नंबर वच्चे द मगर्मा बैसे से प्रतिविम्बो छे ते एना अन्सियो मर्ष अहीं पहलो ने तीजू एक बिजानू प्रतिविम्ब नथी छे एक बिजानू प्रतिविम्ब नथी तो दैस्टिविम्ब नथी जे एक बिजानू प्रतिविम्ब नथी तो दैस्टिविम्ब नथी जे एक बिजानू प्रतिवि ओके तो कि जे स्टीरियो आईसोमर्स एक भी जाना प्रती भीम न थी तेने बोलाई डाई स्टीरियो आईसोमर्स लखी लो जे अउकाश्रिय समगटको एक भी जाना प्रती भीम न थी जे अउकाश्रिय समगटको एक भी जाना प्रती भीम न थी तेओने डाई स्टीरियो मर्स कहे छे अने डाई स्टीरियो मर्स क्यारे ही पन रहसेमिक मिश्ण बनावी सके नहीं रहसेमिक मिश्ण कौन बनावे एनांसियो मर्स होई तेज बनावे डाइस्टिरियोमर्स कदापी रहसेमिक मिश्ण बनाऊ से नहीं मुझे वो पुछू के नंबर एक अने नंबर तौन रहसेमिक मिश्ण बनाऊ से ना नंबर एक अने नंबर चार रहसेमिक मिश्ण बनाऊ से ना नमबर बे आने नमबर चार रैसेमिक मिश्रन बनाव से ना जे एनांशियोमर नी जोड़ी छे एक आने ब्या नी जोड़ी एनांशियोमर तो आने चार नी जोड़ी एनांशियोमर टेज रैसेमिक मिश्रन बनावी सके तो रैसेमिक मिश्रन हम में सा एनांशियोमर बनावे ड आवकाश्य समगटों को माenne C 사ने ट्रांश पन आवे तो C scanne trans-sum गंडोगोंने पन डाइस्टीरियों मर्स केवाई उकाश्य समगटों च्य समगटकोंटर समगटक रहा ने लो सं ट्रांश अने लो एक चैप्टर चेप्टर आउसे आपड़ू DNF इबग ना ततो वाड़ू ओर्गेनो मेटालिक कमपण वाड़ू चेप्टर आउसे तेमा तम्हें एक बिजा बोमितिक समगटों को विशे सिख्षो फैसियल औने मेरिडानियल वरापर बोमितिक समगटों को तम्हें सीस औने ट्रांस अजु तम्हें एक नावा बोमितिक समगटों को विशे सिख्षो लगबक चेप्टर नंबर 9 मा तमारू जे ओर्गेनो मेटालिक कमपण वाड़ू चेप्टर छे तेमा एमा तम्हें बिजा बेनावा बोमितिक समगटों को शिख्षो फैसियल औने मेरिडानियल तो दरेके दरेक प्रकारना बोमितिक समगटों को डाइस्टिरियो मर्ज छे दरेके दरेक बोमितिक समगटों को डाइस्टिरियो मर्ज छे कोई पन एवा आउकाश्रिय समगटक कोई पन एवी आउकाश्रिय समगटक तामा आउतों समगटक कि जी एक बिजानों प्रतिभीम न थी जे प्रती भीम हवुद जरूरी नहीं, प्रती भीम तो हवुद जो ही है उप्राद एक भीजानी उप्पर आध्यारोपित न थाई सकता हुवा जो ही है तो एन अन्सियोमर्ण, अने जे आउकासी है समगटको एक भीजानी मिरारी में छैज नथी, तो तेहों ने बोलाई डाइस स्टिरियोमर्ण होई सके छे आईसोमर्ण, स्टिरियोमर्ण 2 रस्टु एन जेतला, 2 रस्टु एन जेतला, जा एन बराबर किराल कार्बन नी संख्या, कोई पन पदार्थ ने केतला डाइस्टिरियोमर्ण होई सके, 2 रस्टु एन जेतला, जा एन बराबर किराल कार्बन न संख्या ओके चाल लखेली दिवासे आटलो विजुए कुदाःण जोईलो एतले आधना लेक्षान ने पूरो कर देशू आपड़े ओके चाल ध्यांति जोई आइंगा कोईपण पदार्थना केटला, डाई, स्टीरियो, मर्स, होई, सक्या टू रेस टू एन जेतला, जा एन बराबर किराल कार्बन नी संख्या आणियम बद्धित जग्या पर साचो छे मात्र मैसो संयोजनों ना केश मा आणियम लागू पड़तो नथी कोईपण पदार्थना केटला, डाई, स्टीरियो, मर्स, होई, सक्या, टू रेस टू एन जेतला, जा एन बराबर किराल कार्बन नी संख्या मत्रम मैसो सही हो जोनों ना केश मा आणियम लागू पड़तो नथी अवे आण मैसो सही हो जाने टले सूँ अभी जाओ एक वस्तू बाकी नी रेवादो, समझी लाजो, मैं किदेल वतो तमने के जे सिलेबस मा नथी तेने आपना इया स्किप करीशू पन जे सिलेबस मा छैने तेमा थी एक कोई खुणा मा थी कोई वस्तू बाकी नी रेवादो अवे ऐा स्टिरियो केमेभ अच्टियो केमेस्टियी से, तोपिक जरेबली न शीलेबस नी अंदर छे, जरेबली न सीलेबस मा छे अवे ऐा मैसो सहिईओज़नों टॉपिक तम ने सिख़ोड़ाउं माँ ना आवे, व्यर्यो केमेस्टियोस पर जवाब नहां आपी साखो Paul कु刟 मैं 20 स्ंयों जनों ग्रोवा टौपिक जिले बलिन अस सिले बस कहिए मैं सो सहिएं छनों एक लिए सु थया मटभा तम्हें उदाहरण समझो मैं 728 उदाहरन संज화를 ूवाय तर्टरीडिक एसीड नूँ तर्टरीड एसीड नूँ उदाहरन समझो टाल्टरीक एसिद नूँ सूत्र लखू। 2,3-D-Hydroxy, butan-dio-e-c-acid, एटले C-O-H, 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 एक लाइन माँ चार कार्बन छे, पहला ने छिल्ला कार्बन पर सीदे बोलो छे, 2,3-D-Hydroxy, butan-dio-e-c-acid, आने बोलाई छे टाल्टरीक एसिद, आँ टाल्टरीक एसिद छे, अवे टाल्टरीक एसिद माँ आमें जू ओता आ कार्बन किराल कार्बन छे, हाँ, आ कार्बन स साथे जोड़ाईला चारे समुओ अलग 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 छे, चैकल लो-H, OH, C-O-H, आ बाजु एक आखो अलग ग्रूप, ओके, एविरीत आ कार्बन किराल कार्बन छे, हाँ, आनी साथे जोड़ाईला पन आजू बाजू उपण नीचे डाबे जमने चारे चार सम समुओ अलग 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 छे, C-O-H, वड़ाईला बे कार्बन, किराल कार्बन नत्याव ये तो आवड़े, आनी अंदर किराल कार्बन छे, आनी अंदर किराल कार्बन छे, छे, हाँ, केतला बे किराल कार्बन छे, तो सुन आ पदार्थ, सुन आ पदार्थ, प्रकास क्रिय क्यासल हसे तो आ पम चोक बूंख क क्रूंग थे क्यर प्रियाशिल असे ईन Warum ये तनी जो गुठ्वनी से तिना समुव नी सुपए प्रकास प्रड़कर उचेजंव कहरास क्रूंग तो अन्य स्यन्य पहले रांवर हो तो ये जो आपदार्थ प्रकास क्रियाशिल नति, it is not optically active, why, because the above half part of the structure is superimposed other half part of the structure. आ जग्या उपर plane of symmetry छे, plane of symmetry हाजर छे, तमें जूओ कि आ इस्ट्रक्चर मां उपर नो अड़दो भाग, नीचे ना अड़दा भाग उपर बंद बैस्तो थाई जाई छे, चेक करो. सपोज कि एक कागड उपर तमें आ इस्ट्रक्चर लखो, और आ कागड ने अईन्याथी वाड़ी दो, तो आ ओ एतनी नीचे आ ओ एच बंद बैस्तो थाई जाई जाई, आ एच नी नीचे आ एच बंद बैस्तो थाई जाई जाई, और आ सी दबलो एतनी नीचे आ सी दबलो बंद बैस्तो थाई जसे हाँ के ना अनि अंदर कोईपण जग्या उपर सिमेट्री छे प्लेन ओफ सिमेट्री हाजर छे आ किराल कार्बन ने किराल इटी ने आब दी वात्तो आपने सीधू समझावा माटे करिये छे बाकी मेन वस्तु सुझे याद करो आपने असम्मित ता कारबन ओंवां ागुण दर्मा समझावा माट residence १ मटैं आपने किराल कार्बन ने किराल एटि वाड़ी वात्त करें ली दर्वक्त एक किराल का बन सबस्तु सबब्स करें और किराल कार्बने ज़क्त करें सबढ़ पड़े चे उपर नो अर्दो बाग और नीचे नो अर्दो बाग एक बिजा उपर अध्यारोपित थाई सके एम छे तो आप अदार्थ नी अंदर किराल कार्बन छे त्याम छता जो तेना अनुवो पर्माणुवो समोनी गोठेवनी आरीते चे तो इटी जा अप्ट प्रतिविम नी वाद करो तो एना प्रतिभिम्नी बात करो, बट आप अधार्त अप्टिकली एक्टिव छेड ना थी, क्याम ना थी, तेनी अंदर प्लेन ओफ सिमेट्री हाजर छे, अप्टिकली एक्टिव प्रकास क्रियासिल हो, माटे ते असम्मित हो जरूरी छे, अत्यार सुधिये गोखेलू के बाई, किराल कार्बन हो एक्टली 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 तो मैं कि दू तमने स्टार्टिंग मां गया लेक्चर मां, कि एक किराल कार्बन हो तो सोटा का गैरंटी साथे बोल जो, कि आपेल प्रकास क्रियासिल हसे, पर एक करता वदारे किराल कार्बन हो तेरे सोटा का गैरं स्ट्रक्चर प्रकास की असिल नथी इट इस ऑप्टीकल इनक्टिव तो यह नूँ प्रतिभीम नहीं मड़ी सके चालो पर कोई यह पूछे के सार आज एग्या उपर जो कदा चाने आरीते लखे तो टाइटरीक असिद नाणूने समझावे लखवानी स्टाइल बीजी अवे तो यह थी ऑप्टीकल यह एक्टिव था ही जसे ध्यान आप लखवानी स्टाइल बीजी अनुने दर्शावनी स्टाइल बीजी ओएच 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 अच जो मैं सूफरक कही रोग मैं बन्ने ओएच ने आम लखेला आ केसमा मैं बन्ने ओएच ने ट्रांस पोजिशन पर चाहिं ने ये कोई चाहिं यह एउँ बताए दिदू हवे तुमें जूओ तो प्लेन ओफीमेट्रिक आयप थेगिए उपर न अर्दो भाग निचेना अर्दा भाग उपर बन बेस्तो नहीं थाई अणुमा उपर्न नो अर्धो भाग निचे ना अर्धा भाग साथे आइडेंटिकल नथी तो हवे आ क्यों छे प्रकास क्रियास इल छे जो आरी ते अनुमा पर्माणूनी आउकास क्रिया गोठावनी थे आ प्रकार नो श्टीरियो आईसो मर्दोई रो तो ते प्रकास, प्रतिय क्रियाशिल छे आणि अवे एनु प्रति भीम केओ, तेके आवाँ वच्चे अरीशों मुखी दो ता अनु प्रति भीम केओ, C double H, C, C double H H O H, O H, H ता बन्ने एक बिजाना प्रति भिंबो मेडा आने आप अधाज प्रकास प्रतिय क्रियासिल थायो ओके एकाज वस्तु थे वस्तु एकाज चे लख्वानी स्टाइल और उकाश यह गोठावनी खाली बताऊ छो आव वख़ंदे com1 총 1 देक्स्ट्रो कईतो तो बिजाने लिवो गईतो आव बन्ने एक बिजाना प्रकास शमगटको छे आव बन्ने बेगा थे ने नंबर आपगेदव आ परलो आइसमर नंबर एक आव जो आईसमर लगने लगने आत्री जो आइसोमर नंबर त्रॉन नंबर बे आने नंबर त्रॉन एक भी जाना एनांशियोमर छे रैसेमिक मिस्टर बनावी सक्षे एक भी जाना प्रकास समगटों को छे जर नंबर एक ऑप्तिकली इनेक्टिव छे एटले तेनों कोई प्रकास समगटक बतावनी जरूरत आउङ जणो के जेमा किराल कार्बन हो वा चपता ते ओप्टिकली इनलेक्टिव छे क्याकित जणो अप्लेन आउफ सिमेट्री घर चे एवा सविए जणो ने मैसोसवियो जणो कहे छे मैसो सहीं हो जोनो समझी गया मैसो सहीं हो जोनो एटले के एवा सहीं हो जोनो एवा पदार्थो एवी रितनो आइसोमर एवा स्टीरियो आइसोमर के जेमा किराल कार्बन छे किराल कार्बन छे एक करता वदारे किराल कार्बन छे एक किराल कार्बन होते तो क्याख प्रॉब्लेम द ना थी तो यe वाँ प्रकार्ण आईसो मर्स ये वाँ प्रकार्ण आशिणों जनों के जे माँ एक करता वदारे किराल कार्बन छे टेम छता तेवो माँ पलेन ओफ सिमेट्री बोजातीमा सम्मीतिय सम्तल सम्मीतिय सम्तल प्लेन ओफ सिमेट्री तो येवा प्रकार ना सहियों जनों के जहेमा एक करता वदारे किराल कार्बन छे अने तेमा प्लेन ओफ सिमेट्री छे एक करता वदारे किराल कार्बन होवा छता प्लेन ओफ सिमेट्री हाजोर होवा ने काराणे तेव ओ Portugal इने आपक्टिकल इनैक्टिव छे तो तिवा सउयो जनो ने मैशो सउयो जनो कहे छे लँखो मैशो सउयो जनो एक। प्लेन ओफ सिमेट्री सम्मितिय सम्तल होवा ने कारणे तेवो बिन प्रकाश क्रियाशिल छे अप्टिकली इन एक टिएधुछ चे तेवा संयों जनोंने मैंशों संयों कहे छे टो आज तार्टरी के असिड कैरें में तौन और सौँ इस रूप हो बताएं समने पैलस रूप बिजू साथ यूँ पूछए के टार्टरी के एसीड ना टैस्टिरियोमर्स केतला छे चार जबब घुटा जिए अंग रागवा किणा है जा, तमयाम बता हो कि आ बनने हो एतने जमनी बाजू पर बता यहाविए, बनने हो एतने डाभी बाजू पखे रिए जोट़ो बता भी यह तो ना, यह एक जपकेवाई, आइडेंटीकला जपकेवाई यह है। बાराब तो टार्टरिक एसिडङीश्द है lookingικ है भी ऊप नपने दों प्राखास क्रीया सबुआ हिला नंबर एक वर आने तॉन नंबर एक वर दाना सुखिए टाइस्टिरियो मर्स के वासे यह पेलों टूरेस्टु एन्वाडों नियम लागु नहीं पएड़ो बाकि पंडेक किलाल करबन होई तो डाइस्टी तरींक यहां कितला दाइस्टी इं इप तो एक नित्य है टचलिए वातों था जया है कि आँने हमेश सभी और यहां समझी गया प्रती बीम अने प्रती बीम एक विजा उपर आध्यारोपित ना थ हा इनान शे अमर डैस्टी बीम च्रेश है तो प्रती बीम ना हुँँआ जेमके नंबर एक अने नंबर बे एक बिजाना सूँ छे डाइस्टिरियोमर्स नंबर एक अने नंबर तौन एक बिजाना सूँ छे डाइस्टिरियोमर्स नंबर एक बे अने तौन एक बिजाना सूँ छे डाइस्टिरियोमर्स चलेर से वा ताटली एकदम पको चलो तो यहां लेक्चर ने पताविये से हवे आपने आगर मड़ी सो आबधी वातो एच्चुली क्याम कई री तो यहां तमारू आपकोंपिरिटिव एक्जाम ना पॉइंट ओफ यू अखो टॉपिक कवर थाई गयो चे इस्टीरियो केमेस मा अब दिवात क्याम कई री तो होए फरी पाच वू समझवानूंछे आपड़े ब्यासब्दो कि मह जब तैम ने किदेला एसन वन ना एसन टू प्रक्रिया चलाओं ती वख़ते सुँ रिटेंशन अने इनवर्जन रिटेंशन अने इनवर्जन ज्यमके मेदम ने किदेल कि sn2 प्रक्रिया थाए त्यारे मड़ती निपज मां हम्मेशा सूँ थाए इन वर्जन sn2 प्रक्रिया थाए त्यारे हम्मेशा सूँ थाए इन वर्जन कारण सहीत की देलो अने sn1 प्रक्रिया थाए त्यारे सूँ थाए तके जहरे sn1 प्रक्रिया थाए त्यारे बन्ने पॉसिबिलिटी छे बन्ने पॉसिबिलिटी छे एटले के sn1 मां retentionpent possible retention ऐटले दारण औने inversion possible SN1 प्रक्रिया था आये ते हाए ते रहे बन्य वस्थु possible छे retention पन possible छे आने inversion पन possible अवे समझो जर्य SN2 प्रक्रिया थती होई ते हाए तमारो जे प्रक्रियक छे तमारो जे कोई प्रक्रियक छे तमें जे हेलो आलकेन नी प्रक्रियाक करो छो, आँ हेलो आलकेन जो तमारो अप्टिकली एक्टिव कमपाउंड छे, तमें जे प्रक्रियाक नी SN2 प्रक्रियाक करवा जे रहिला छो, तो तमारो जे हेलो आलकेन अप्टिकली एक्टिव छे, जो तमारो हेलो आलकेन अप्टिकली एक्टिव छे, अप्टिकली एक्टिव छे, एटले क्या तो ते डेक्स्ट्रो हसे, क्या तो ते लिव हसे, मानिलो के ते डेक्स्ट्रो छे, मानिलो इहां के ते डेक्स्ट्रो प्रक्रियां दर्म्यान मर्ती निपज मां हम्मेशा इन्वर्जन जोआ मरेशे । ँरिक На क्र현 के लिवो जो तमारों हेलो आल सी आप्टीकली एक्टीव अप्टीकली हे देक्सट्रो प्रकार्न段 क्लमारीं उत्यती हम्मेलों्ति देता स्वीत क्धे ञतीरन प्रक्रिया नी मर्ती निपज तमारी हम्मेसा इन्वर्जन वाड़ी आसे जो आँ डेक्स्ट्रो आसे तो आँ लीवो आसे अने जो तमारो प्रक्रिया के लीवो सोरुप मा आसे तो तमारी निपज डेक्स्ट्रो सोरुप नी आसे एउ केवा मांगे छे आए सेंटू प्रक्र मरती नीपज मां हम्में सा इन्वर्जन जो मडए देला चे एलो अलकेन जो आपडीकली एक्टीव छे प्रकास प्रत्य किरियाश्यल छे तो बैपोसिबिलीटिय हसे आपड़ा प्रक्रियक पासे क्या तो ते डेक्स्ट्रो सोरूपनो हसे, क्या तो ते लिवो सोरूपनो हसे, अब जो ते डेक्स्ट्रो सोरूपनो हसे, तो मरती निपज मां हम्मेशा इन्वर्जन जो अमर से, यहले कि जो प्रक्रियक आपरो डेक्स्ट्रो छे, तो निपज आपनी लिवो हसे, आने जो सब्सक्रेजर तों सब्सक्रिक कर अब क selling में अधियbling अधियन सब्सक्राइम स 17 अधियन संते नियुं करें यह क्रेका में हो से सब्दो ना कोई अर्थद ना थी अब दी बात क्या रहे करवानी अप्टिकली एक्टिव पदार्थ प्रक्रियक होई त्यारेज आए रिटेंशन इन्वर्जन वारी बद्दी बात त्यारेज पोसिबल छे कि ज़रे आपनों प्रक्रियक अप्टिकली एक्टिव होई तो SN1 यारो ँड़ेंशन और्थ प्रक्रियक अप्राइज ऑप्टिकली एक्टिव होउ तो येना पासे वहय पोसिबलिटी छे क्या तो रिटेंशन क्या तो इन्वर्जन एदक बनी सके कि जह मर्थी नीपद छे ये मर्दी निपज धारो के आपरो प्रक्रियक ओप्टिकली एक्टिव छे ओप्टिकली एक्टिव छे तिमां आपरो डी प्रकार्नों छे, डेक्स्टो प्रकार्नों छे तो मर्दी निपज पासे पन बेह पोसिबिलिटी छे क्या तो मर्ती नीपद डेक्स्ट्रो सोरूपनी जासे क्या तो मर्ती नीपद लिवो सोरूपनी जासे अब जो मर्ती नीपद डेक्स्ट्रो सोरूपनी जासे तो आपने तेने सुं कहीशू रिटेंशन थायो अने जो मर्ती नीपद लिवो सोरूपनी जासे तो आपने तेने शूं कहीशू के प्रक्रियाक डेक्स्ट्रों हतो पंड निपज लिवो थेई गई तेने आपने शूं बोलीशू इन्वर्जन बोलीशू समध पड़ेशे ओके तो आवस्थूक अती धारणने इन्वर्जन नो एक्चुल कॉंसेप्ट आ हतो क्लियर? SN2 प्रक्रियामा अल्वेज इन्वर्जन थाई जो आपनो प्रक्रियाक डेक्स्ट्रों तो निपज लिवो अथ्वा जो प्रक्रियाक लिवो तो निपज डेक्स्ट्रों सोरूप महाँ से औने SN1 प्रक्रियामा बनने पॉसिबिलिटी से रिटेंशन इन्वर्जन बन इटेन्स प्रक्रियक प्रक्रियक डेक्से निपजबाण लीवो Orleans झो हली अगाले याख रख याख याख गैBox जबीर सइंडरे याख यह प्रकरियाक लिदो, ये प्रकरियाक लिवो फर्म माँचे, और तमने मर्ती जे निपज छे तमने मर्ती निपज पन लिवो फर्म माँचे, तो आने शूं थाए उखए वाई, retention थाई हूँ के वाई कि inversion थाई हूँ के वाई same छे ने प्रक्रियक लिवो अतो निपज पन लिवो retention आया तो एव के जालू आतो कि निपज लिवो अती तो inversion अर यह बढ़ तिये वखत प्रक्रियक dextro अतो ने प्रक्रियक dextro सोरूप मा अतो निपज लिवो सोरूप मां मैड़ी always inversion प्रक्रियक डेक्स्ट्रो सोरूप मां छे निपज डेक्स्ट्रो सोरूप मां मैड़ी retention प्रक्रियक लिवो सोरूप मां छे निपज लिवो सोरूप मां मैड़ी retention प्रक्रियक लिवो सोरूप मां छे बट नीपज तमने डेक्स्ट्रो सवरूप मा मैडी तो सूखे वाई एने इन्वर्जन तो अईया थायू के वाई इन्वर्जन अईया थायू के वाई रिटेंशन जोवानुचे बनने बाद जो सूखे थे I think अवे कोई गुछवाड़ो ना थी Okay, in SN2 reaction there is always inversion take place there are always inversion take place that means if our reactant is dextroform the product will always in levoform okay or if our reactant is in levoform the product is always dextroform that is over in SN1 reaction both possibilities are possible both possibilities are possible either dextro or levo बनने possibility छे dextro भी मली सके छे levo पन बनी सके छे product यले के retention पन थाई सके छे और inversion पन थाई सके छे के वीरी ते खबर पड़े कि retention थायू के inversion थायू प्रक्रियक जोवानू प्रक्रियक जे फर्म माँ छे तेज फर्म मा निपज मैडी यले के प्रक्रियक डेक्स्ट्रो सरूप माँ छे निपज पन डेक्स्ट्रो सरूप माँ मैडी retention थायू प्रक्रियक डेक्स्ट्रो सरूप माँ छे पन निपज लिवो सरूप माँ थाई गई इन्वर्जन थायू बस अन्थी विशेश अवे आनी अंदर कई ना थी पाकी बात चालो तहीं आपड़े सब्स्टिटुशन रियक्शन में पूरी करियेशे अवे नेक्स्ट आपड़े जेशे एलिमिनेशन प्रक्रिया उपर जाईशू विलोपन प्रक्रिया विलोपन प्रक्रिया सीखिशू नेक्स लेक्चर मा अने पछी सीखिशू दे रियक्शन विथ मैटल्स धातू साथे नी प्रक्रिया इतले आँ चेप्टर पूरू थाई आने बराबबर समझेले जो कैमके आन झाल झाल